Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की video में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक healthy नाश्ते की recipe जो बड़ों को तो पसंद आएगी ही, लेकिन बच्चों की बहुत फेवरेट बन जाएगी। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। healthy नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं तीन आलू। ये उबले हुए आलू हैं, कच्चे नहीं हैं। इनको हमने ग्रेट करना है। उबले हुए आलूओं को घिसने के लिए या ग्रेट करने के लिए मैंने लिया है ये ग्रेटर। और इसमें ना थोड़ा ऑयल लगा लेंगे, इसको ग्रीस कर लेंगे थोड़ा ऑयल से, ब्रश से कर लेंगे या हाथ से भी कर सकते हो। इससे होगा क्या कि जब हम आलू को ग्रेट करेंगे इसमें तो आलू इसमें चिपकेंगे नहीं। देख सकते हैं आप, ये देखिए आराम से निकल रहे हैं। अगर हम इसमें ऑयल नहीं लगाते तो चिपक जाते। ऑयल ग्रेट करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक कटी हुई हरी मिर्च, मैंने बारीक कट कर लिया हरी मिर्च को। हरी मिर्च डाल रही हूँ कटी हुई, और थोड़ी सी मैं गाजर डाल दूँगी इसमें। एक छोटी गाजर को मैंने घिस लिया था, मतलब ग्रेट कर लिया था, तो मैं इसमें डाल दूँगी। एक से डेढ़ चम्मच डाल दिए मैंने। थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी बेसन, ये है आधा कप, आधा कप बेसन डाल देंगे इसमें, और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। इसके बाद फ्लेवर के लिए हम डालेंगे इसमें मसाले। मसालों में आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैं लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ इसमें, थोड़ा सा नमक डाल दिया स्वाद अनुसार, और अमचूर पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा इसमें, और थोड़ा सा डाल देंगे चाट मसाला। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये मैंने चाट मसाला डाल दिया। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हाथ से कर सकते हो तो हाथ से कर लो, स्पून से कर सकते हो स्पून से करो, जो आपको ठीक लगे उससे आप इसको मिक्स कीजिए। अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे इसको। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डाल दूँगी। अगर आपके पास अरारोट है तो अरारोट भी डाल सकते हो। मैं यहाँ कॉर्नफ्लोर यूज़ कर रही हूँ। दो से तीन चम्मच डाल देंगे इसमें। इससे क्रिस्पी बनेंगे हमारे जो, हम जो नाश्ता बना रहे हैं वो क्रिस्पी बनेगा। आप video में एंड तक बने रहिएगा। बहुत ही टेस्टी और healthy नाश्ता बनेगा ये, और video end तक ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, इस तरह से मिक्स कर लेंगे हाथ से आराम आराम से। मिक्स करने के बाद एक डोसा बना लेंगे हम इसका। देखिए जैसे आप video में देख पा रहे हो, मिक्स करने के बाद हम एक डोसा बना लेंगे इसका। ये देखिए इस तरह से। और हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे ऑयल ताकि ये हाथों में चिपके नहीं। एक चम्मच डाला है मैंने यहाँ पे ऑयल, कोई भी ऑयल डाल सकते हैं आप। देखिए ऑयल डालने के बाद इस तरह से मिक्स करके थोड़ा डो सा बना लेंगे। इसको अच्छे से मैश कर लेंगे आलूओं को, ताकि इसमें थोड़ी बहुत गांठ होगी जैसे लास्ट में बच जाती है तो वो वाली भी अच्छे से मैश हो जाए। ये देखिए अब हम लेंगे चीज़ स्लाइस। ये देखिए चीज़ स्लाइस है ये, देख सकते हैं आप। इसको ले लेंगे, एक स्ट्रिप ले लेंगे हम, इसके ना दो पार्ट कर लेंगे।
ये देखिए, ये थोड़ा टूट गया है मेरे से। इसके दो पार्ट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, इसको रख देते साइड में। अब हम थोड़ा सा पार्ट जो हमने ये आलू का पेस्ट बनाया है, इसका ले लेंगे। हाथों में थोड़ा चिकना कर लेंगे, थोड़ा सा घी, ऑयल या घी लगा करके इस तरह से लेकर के थोड़ा इसको फ्लैट कर देंगे। ये देखिए, ये फ्लैट कर दिया मैंने। अब हम इसमें रखेंगे अपना चीज़ स्लाइस। जो हमने दो पार्ट करे थे उसमें से एक पार्ट रख देंगे इसमें। इस तरह से फोल्ड करके रख देंगे और इसको कर देंगे बंद। ये देखिए, अच्छे से बंद कर देंगे इसको रोल रोल करके। ये देखिए, साइज़ आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, छोटा बड़ा। देखिए, मैं मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, ना छोटा है ना बड़ा है। इस तरह से मैं सारे cheaseroll को बना लूँगी। हम cheaseroll बना रहे हैं जो कि बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाले हैं। ये देखिए, इस तरह से फ्लैट कर लेंगे। फिर इसमें हम चीज़ को इस तरह से रोल करके रख देंगे और इसको कर देंगे बंद। इस तरह से मैं और भी सारे बना लेती हूँ। तो देखिए, मैंने सारे cheaseroll बना लिए हैं। अब हम कढ़ाई में ऑयल गर्म करेंगे। मीडियम ऑयल गर्म करना है हमने और इनको सेकेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए, इस तरह से डाल लेंगे। जितना कढ़ाई में स्पेस हो उतना ही डालें और इसको एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, अदरवाइज़ ये फट जाएँगे। फ्रेंड्स, video पसंद आ रही हो तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और आप नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखना चाहते हो, आप प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कमेंट में मुझे ये भी बताइएगा कि आप इस नाश्ते को कब बनाने वाले हैं। तो देखिए, मैंने इसको एक दो मिनट के बाद पलटना शुरू कर दिया है। ये देखिए आप कितने सुंदर लग रहे हैं हमारे cheaseroll. जितने देखने में सुंदर लग रहे हैं उतने खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं ये। बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं ये। आप इनको सॉस के साथ, ग्रीन वाली सॉस के साथ, चटनी के साथ, चाय के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। कभी मेहमान आ जाए तो आपको कुछ समझ ना आए तो फटाफट से ये बना सकते हैं। आप यहाँ पर चीज़ स्लाइस की जगह अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो वो भी डाल सकते हैं इसके अंदर। आप किसी और वेजिटेबल चीज़ cheaseroll बनाना चाहते हो तो आप इसमें चीज़ के साथ साथ वेजिटेबल भी डाल सकते हो। देखिए हमारे cheaseroll जो है लगभग सिक करके तैयार हो गए हैं। मैं निकाल लेती हूँ इनको एक प्लेट पर। इस तरह से हम सारे cheaseroll को सेक लेंगे।
तो देखिए हमारे cheaseroll सिक करके बिल्कुल हो गए हैं तैयार। इनको कर देते हैं सर्व। ये देखिए मैंने इनको कर दिया है सर्व। देखिए मैं तोड़ कर दिखाती हूँ अभी आपको। ये देखिए, वाह, चीज़ कितना मस्त लग रहा है, कितने अच्छे से सिके हैं, बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स। मेरे कहने से एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं ये। ये देखिए धुआं निकल रहा है कितना। आप इसको ग्रीन चटनी या सॉस के साथ भी खा सकते हैं और चाय के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जाइए फटाफट से किचन में, बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, bye bye.